कश्मीर को लेकर के केंद्रीय कानून मंत्री ने जो लेख लिखा हुआ है उसको लेकर के Congress पार्टी में काफ़ी बौखलाहट है और लगातार इस पूरे मामले को लेकर के Congress पार्टी की तरफ से प्रतिक्रिया दी जा रही है। हमारे साथ इस वक्त बातचीत करने के लिए मौजूद हैं केंद्रीय कानून मंत्री kiren rijiju जी। सर, जिस तरीके का आपने लेख लिखा है उसमें जो आपने पॉइंट्स उठाए हैं उसको लेकर के Congress पार्टी में बौखलाहट है और आज के दिन इस तरीके की प्रतिक्रियाएं हो रही हैं।
लोकतंत्र में प्रधानमंत्री हो या एक आम जनता, सबको जनता के बीच में अपना पद हो या जो भी जिम्मेदारी हो, जिम्मेदारी और पद को लेकर के कोई जनता का स्क्रूटनी से परे नहीं हो सकता है। और कश्मीर का मुद्दा ऐसा था जो आज भी देश के लोगों को बहुत सारा चीज़ें ऐसे हैं जो पता नहीं है, क्योंकि सच को छुपाया गया था और एक गलत धारणा देश के लोगों के सामने में रखा गया था। मैंने अपने ओर से कोई ऐसा तथ्य नहीं रखा और मैं अपने सोच विचार से कोई ऐसा बात भी नहीं कहा। जो भी मैंने लेख लिखा और जो बातें देश के सामने में रखे हैं वो पार्लियामेंट के रिकॉर्ड्स हैं और संविधान सभा के जो प्रोसीडिंग्स हैं उस रिकॉर्ड्स में जो जो पंडित नेहरू जी ने कही थी वही बातें मैंने जनता के सामने में रखा है। बात यह है कि कश्मीर का मुद्दा सैंतालीस से लेकर के आज तक ऐसा बनी हुई है जो देश के लिए भी और जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए भी बहुत बड़ी एक चुनौती बनकर के रह गई है। और जो नेहरू जी के समय में जो गलतियां की है, जिसको मैंने 5 ब्लंडर्स के नाम से रखा है, उसको सुधारने का काम आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने की है। सबसे पहले तो जो देश के सामने में बार-बार Congress के तरफ से कही गई थी कि कश्मीर का विलय भारत के साथ में जो सैंतालीस में बाकी जो अपने राज्यों के साथ में जिस तरीके से हुए थे वैसे क्यों नहीं हुआ, इसके जिम्मेदार Congress पार्टी ने महाराजा हरि सिंह जी के ऊपर में ठोक दिया था।
जी।
ये कहा गया था कि महाराजा हरि सिंह जी भारत के साथ विलय करने के लिए आनाकानी कर रहे थे, ये नैरेटिव रखा गया था।
जी।
जब हमने संविधान सभा में जो बातें हुई थी पहले और बाद में लोकसभा में जो नेहरू जी ने जो जो बातें कही गई थी और उसके अन्य भी जो कॉरेस्पॉन्डेंस का जो रिकॉर्ड्स है सारा का जब देखा तो ये तो गलत बात देश के सामने में रखा गया है।
क्योंकि जो 15 अगस्त 1947 में भारत का आज़ादी हुई थी, उससे पहले महाराजा हरि सिंह जी ने नेहरू जी से बात किया और भारत के साथ विलय करने का प्रपोजल भी रखा।
जी।
तो वो प्रपोजल को किस तरीके से नेहरू जी ने नकारा था, ये नेहरू जी ने अपने शब्दों में फिर पीछे उसने बताया, पार्लियामेंट को भी बताया कि नेहरू जी चाहते थे कि कश्मीर का महाराजा के अलावा कश्मीर के लोगों से बात करना चाहिए। वहाँ नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो बड़े नेता थे शेख अब्दुल्ला साहब से बात करना चाहिए। ये सारे जब रखा तो उस समय विलय नहीं हो पाया। बाकी जितने भी जो यहाँ हमारे जो महाराजा थे या जितने भी किंगडम थे, प्रिंसली स्टेट्स थे, सबका तो वो जो राजा रानी जो भी है उनसे बातचीत करके विलय हुआ था। तो कश्मीर के मुद्दे में क्यों महाराजा का बात नहीं माना गया है?